Hello नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. साथियों, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं आज INDIAN POLITY को लेकर के, जो कि हमारे U P P C S J का सिलेबस भी है और ये जीएस फर्स्ट पेपर में आता है। दोस्तों, हम लॉ के स्टूडेंट हैं तो हम लोगों ने कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशन बड़े अच्छे से पढ़ा होता है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन हमारा लॉ का सब्जेक्ट होता है और पॉलिटी हम लोग का थोड़ा सा सब्जेक्ट से कम रुचि रहता है, क्योंकि हम लोग पॉलिटी वाली पोर्शन को नहीं पढ़ते हैं। हम लोग जो पढ़ना होता है वो कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन में सभी आर्टिकल्स को हम लोग देखते हैं, अच्छे तरह से वो आर्टिकल्स पढ़े होते हैं। लेकिन जो जो पॉलिटी का पार्ट होता है, जैसे रेगुलेटिंग एक्ट हो गया, इंडियन भारत शासन अधिनियम हो गया, इन सभी चीज़ों से हमारा पाला थोड़ा सा कम पड़ा रहता है। तो दोस्तों, U P P C S J के जीएस फर्स्ट पेपर को ध्यान में रखते हुए मैं आज आप लोगों के सामने यही सब्जेक्ट लेकर के आया हूं। इसमें सभी चीज़ों के बारे में मैं डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन के माध्यम से आपको बताऊंगा। प्रेसिडेंट क्या होता है, पार्लियामेंट क्या होता है, जुडिशरी क्या होता है। दोस्तों, ये तीन चार पार्ट्स में चलेगा। ये जो मैं ये अभी फर्स्ट सेशन आपके सामने लेकर ले, ले रहा हूं, इसके बाद से अभी नेक्स्ट सेशन और भी लेने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि इसका पी डी एफ आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। आप टेलीग्राम ग्रुप को कैसे ज्वाइन करेंगे, टेलीग्राम अपना ओपन करेंगे, उसमें LAW WITH RONIT आप सर्च करेंगे, वहाँ पे जैसे ही सर्च करेंगे वैसे ही आ जाएगा और उसको टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपका इसका पी डी एफ प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों, मैंने कल इंडियन हिस्ट्री का भी मैंने करवा दिया है, उसके बाद से national and international current affairs भी इसी चैनल पे करवा दिया। दोस्तों, आप चाहेंगे तो उसको भी वॉच कर सकते हैं। देखिए, आज हम बात करने वाले हैं वो राज्य व्यवस्था के बारे में बात करते हैं, मीन्स कि INDIAN POLITY के बारे में बात करने वाले हैं। इससे हमारा पाला देखिए कितना पड़ता है। अब बात करेंगे जो INDIAN POLITY में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर का। मीन्स कि जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था ये सेवनटीन सेवेंटी थ्री में आ गया था। अब इसके आने का क्या कारण था, किस लिए ये रेगुलेटिंग एक्ट को लाया गया था, ये रेगुलेटिंग एक्ट आया इंडिया में क्या काम करने के लिए आया था, तो ये ब्रिटिश संसद द्वारा पारित किया गया था। आपको पता है सोलह सौ से हमारे देश में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा राज किया जा रहा था, मीन्स कि ब्रिटिशों के द्वारा राज किया जाने लगा। सोलह सौ शताब्दी में वो सब आए, उसके बाद से सत्रहवीं शताब्दी से सोलह सौ पचास के बाद से वो सब लगे अपना सत्ता हथियाने, मीन्स कि अपना कारोबार करने लगे सब। वो आए थे सब व्यापार करने के लिए, लेकिन देखे सब कि इंडिया वाले लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, इनके बारे में ये अपने राइट्स लाइबिलिटीज़ ड्यूटीज़ के बारे में नहीं जानते हैं, तो वो क्या करने लगे सब, वो सत्ता को हथियाने लगे सब और हमारे ही ऊपर राज करने लगे सब। उसके बाद से बनाए ब्रिटिशों में कियोस्क उत्पन्न हो गया, उन सबों के जो ऑफिसर्स आते थे वो घूस लेने लगे थे इंडियंस से, और भी जो अन्य राजाओं थे उन सबों से घूस लेने लगते थे, इसीलिए रेगुलेटिंग एक्ट लाया गया। अब रेगुलेटिंग एक्ट किसके द्वारा पास किया गया था, तो ये ब्रिटिश संसद के द्वारा पास किया गया था, मीन्स कि ब्रिटिश के संविधान के द्वारा, ब्रिटिश के संसद के द्वारा ये पास किया गया था। अब कंपनी में व्याप्त आखिर में सत्रह सौ तिहत्तर का जो एक्ट आया था वो किस लिए आया था, इनका एम क्या था, अगर लाने में सत्रह सौ तिहत्तर एक्ट को लाने का इनका एम क्या था, इनका मेन एम था भ्रष्टाचार को रोकना और कुप्रशासन को रोकना, जिसको हम लोग करप्शन कहते हैं। और जैसे जैसे माला एडमिनिस्ट्रेशन हो जाता है, जैसे मेल एडमि माला एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब यहाँ पे कुव्यवस्था फैल जाती है, उसी चीज़ को रोकने के लिए इस सभी चीज़ों को ये भारत शासन अधिनियम मीन्स की रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर को लाने का प्रावधान किया गया। इसका एम क्या था, इसको लाया गया जो सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, इसका उद्देश्य क्या था, इसका उद्देश्य यही था कि भ्रष्टाचार को और कुप्रशासन को समाप्त किया जा सके। नेक्स्ट देखिए इसमें क्या क्या प्रावधान हुआ था। जो सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट बना था तो इसमें क्या हुआ था, मद्रास प्रेसिडेंसी, बंबई प्रेसिडेंसी और बंगाल का गवर्नर, जो गवर्नर ये तीनों जगह का गवर्नर बंगाल कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन हो गया। ये जो तीनों जगह के गवर्नर जनरल हैं ये बंगाल कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन हो गया। ये सत्रह सौ छिहत्तर का जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था इसमें यही बात बताई गई थी। यहीं से हमारे लिए क्वेश्चन बनेगा, इससे ज़्यादा कहीं क्वेश्चन नहीं बनेगा कि सत्रह सौ तिहत्तर रेगुलेटिंग एक्ट क्यों आया था। तो आपको पहले ही मैंने दिखा दिया कि भ्रष्टाचार को, कुप्रशासन को हटाने के लिए सत्रह सौ तिहत्तर का एक्ट आया था। उसके बाद से ये तीन प्रेसिडेंसी थी, मद्रास प्रेसिडेंसी, बंबई प्रेसिडेंसी और बंगाल का गवर्नर, इनको एक कर दिया गया। फिर बंगाल अंग्रेजी क्षेत्र के गवर्नर जनरल, जो बंगाल के अंग्रेजी क्षेत्र के जो गवर्नर जनरल थे उन्हीं के बारे में यहाँ पे बता रहा है। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में की गई थी, इसलिए इसको सर्वोच्च न्यायालय नहीं कहा जा सकता हम लोगों के लैंग्वेज में, लॉ के लैंग्वेज में, क्योंकि इसका भी अपील होता है। कहाँ हो रहा था, तो वो प्रीवी काउंसिल में, लंदन के प्रीवी काउंसिल में इसका अपील हो रहा था। तो भाई अगर सर्वोच्च न्यायालय का मतलब होता है कि उसकी अपील कहीं ना हो, जैसे हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का अपील किसी देश में नहीं होता है, किसी कोर्ट में नहीं होता है, इसलिए वो सर्वोच्च न्यायालय है। यहाँ पे इन्होंने सर्वोच्च न्यायालय बनाया था, लेकिन उसकी अपील कहाँ होती थी, प्रीवी काउंसिल में होती थी। प्रीवी काउंसिल जो लंदन है, लंदन में इसकी अपील किया जा सकता था, इसीलिए हम लोग इसको प्रीवी काउंसिल मीन्स की सर्वोच्च न्यायालय मूल रूप से नहीं कह सकते हैं, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय वो न्यायालय होता है जिसका कहीं भी अपील नहीं किया जा सकता है। तो आपसे ये फैक्ट पूछा जाता है, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी, तो ये सत्रह सौ चौहत्तर में सर्वोच्च न्यायालय की अंग्रेजों के द्वारा स्थापना की गई थी। अब यहाँ पर नेक्स्ट देखिए, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी का, ये जो पिट्स एक्ट आया था सत्रह सौ चौरासी का, इसके मेजर प्रोविजंस क्या थे, जो प्रमुख प्रावधान थे वो किस लिए आए थे। यहाँ पे आए थे इंक्रीज इन गवर्नर, जो गवर्नमेंट में कंट्रोल करने के लिए, कंपनी के मामले में सरकारी नियंत्रण में वृद्धि, नियंत्रण बोर्ड का गठन करने के लिए इसको बनाया गया था। जो पिट्स इंडिया एक्ट आया था सत्रह सौ चौरासी में, कंपनी के कंपनी के व्यापार में अहस्तक्षेप की नीति लागू करने के लिए आया गया था कि मतलब जो कंपनी व्यापार कर रही है उसमें अहस्तक्षेप करने जाया जाए, जैसे कि नॉन इंटरफियरेंस किया जाएगा, उस नीति को लागू करने के लिए यह पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी का लागू किया गया था। नेक्स्ट देखिए, कंपनी के कंपनी के व्यापारिक एवं राजनीतिक कार्यों को एक दूसरे से अलग कर दिया गया। इसी पिट्स इंडिया एक्ट एक के अंतर्गत जो कंपनी का और जो राजनीतिक अधिकार दोनों को अलग अलग कर दिया गया, दोनों को बाइफर्गेशन कर दिया, नहीं तो पहले दोनों एक ही हुआ करता था। अब देखिए सत्रह सौ छियासी का अधिनियम आया था, ये किस लिए आया था, जो कि नाइनटीन एटी सिक्स का अधिनियम था, ये किस लिए आया था, Governor General had the power to override the decision of his council in special cases and to give effect to his decision के बारे में बताया गया था। मीन्स कि जो गवर्नर जनरल थे, गवर्नर जनरल को विशेष परिस्थिति में अपने परिषद के निर्णय को रद्द करने तथा अपने निर्णय को लागू करने का अधिकार यहाँ पे प्रदान किया गया था। किसके एक्ट के अंतर्गत किया गया था? ये सत्रह सौ छियासी का एक्ट आया था, उसी सत्रह सौ छियासी एक्ट के माध्यम से बताया गया कि वो अपने अधिकार को क्या कर सकते हैं, अपने निर्णय को रद्द भी कर सकते हैं। इसीलिए सत्रह सौ छियासी का एक्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह का, ये किस लिए एक्ट आया था? चार्टर एक्ट जो बना था, ये जैसे चार्टर का मतलब होता है राजलेख, चार्टर एक्ट हम लोग कहते हैं इसको राजलेख कहा जाता है। मीन्स कि जो लंदन से लिख करके आता था, जो राजा के द्वारा वहां से लिख करके आता था, जो वहां पे लिख करके आता था, उसी को चार्टर एक्ट के नाम से हम लोग जानते थे। वही चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह का। कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार समाप्त, यहाँ पे पहली का बात किया गया कि कंपनी का एकाधिकारिक व्यापार समाप्त, मीन्स कि जो वन वे जो इसका जो मार्केटिंग होता था उसको एंड कर दिया गया। जो ट्रेड था, जो ट्रेड में मोनोपोली थी, एकाधिकार था, उसको समाप्त कर दिया गया। और नेक्स्ट क्या किया गया, सत्रह सौ अठारह सौ तेरह एक्ट से चाय और चीनी के साथ व्यापार को छोड़कर सभी को समाप्त कर दिया गया। सिर्फ चाय के व्यापार को और चीन के साथ, चाय का व्यापार किससे हो रहा था, चीन के साथ व्यापार को छोड़कर सभी सभी को, सभी एकाधिकार को, सभी मोनोपोलीज को यहाँ पर के समाप्त कर दिया गया था। कब किया गया था? चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह के अधिनियम से। फिर नेक्स्ट देखिए, कंपनी को अगले बीस वर्षों के लिए भारतीय प्रदेश तथा राजस्व पर नियंत्रण का अधिकार दे दिया गया। जो कंपनी था, right to control over Indian territories and revenue for the next twenty year to the company, ये कंपनी को अधिकार सौंप दिया गया कि आप भारतीयों से बीस सालों के लिए क्या कर सकते हैं, कर वसूल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, प्रथम बार शिक्षा पर खर्च प्रति वर्ष एक लाख रुपए, मीन्स कि अंग्रेजों के द्वारा इंडिया में विकास करने के लिए, विकास क्या करने के लिए, थोड़ा सा गोला देने के लिए वो हर साल एक लाख रुपए शिक्षा पे वो क्या करना चाहते थे, खर्च करना चाहते थे। इसकी भी बात कहाँ से निकल गया है, ये चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह में ये बातें निकल करके आई हैं। पहली बार शिक्षा पर खर्च प्रति वर्ष एक लाख रुपए करने के लिए कौन बताया था, ये चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह के द्वारा ये बात बताई गई थी अंग्रेजों के द्वारा। अब देखिए चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस का, अठारह सौ तैंतीस का जो चार्टर एक्ट आया था ये किस लिए आया था, कंपनी के सभी वाणिज्यिक अधिकार समाप्त करने के लिए आया था। ये आया ही क्यों था, कंपनी के जितने भी वाणिज्यिक अधिकार हैं उनको समाप्त करने के लिए ये एक्ट लाया गया था। फिर नेक्स्ट देखिए, कंपनी को केवल राजनीतिक कार्य कार्य करने का प्रावधान यहाँ पर किया गया था कि मीन्स की जो कंपनी है वो सिर्फ राजनीतिक कार्य ही कर सकती है, कोई भी वाणिज्यिक कार्य नहीं कर सकती, मीन्स की कोई भी कॉमर्शियल प्रिविलेजेस उनको नहीं प्रोवाइड किया जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, बंगाल का गवर्नर जनरल अब समूचे भारत का गवर्नर जनरल हो गया। मीन्स कि जो बंगाल का गवर्नर जनरल हो गया, the governor general of Bengal now become the governor general of India. अब गवर्नर जनरल वो भारत का हो गया, संपूर्ण भारत का वो गवर्नर जनरल हो गया जो भारत का गवर्नर जनरल था। फिर नेक्स्ट देखिए, कानून बनाने के लिए, अब कानून बनाने के लिए क्या क्या किया जाता है, गवर्नर जनरल की परिषद में एक कानून सदस्य समिति को बनाया जाता था। पहला जो हमारा लॉ कमीशन बनाया गया था वो किसकी अध्यक्षता में बनाया गया था, वो लॉर्ड मैकाले के अध्यक्षता में बनाया गया था। और ये लॉर्ड मैकाले कब पहली इनका जो उन्नीस सौ अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में हमारा फर्स्ट लॉ कमीशन बनाया गया था और उस लॉ कमीशन के हेड लॉर्ड मैकाले को बनाया गया था और इनके द्वारा I P C का ड्राफ्ट किया गया था, जिसको हम लोग इंडियन पेनल कोड कहते हैं। अठारह सौ चौंतीस में इनके द्वारा इंडियन पेनल कोड को ड्राफ्ट ड्राफ्ट किया गया था, जो कि अठारह सौ बासठ से हमारा I P C लागू है। और वो एक्ट नंबर कौन सा है I P C का? एक्ट नंबर अठारह सौ साठ का, मीन्स की भारतीय दंड संहिता अठारह सौ साठ का पैंतालीसवां नंबर का एक्ट किसके द्वारा बनाया गया था? लॉर्ड मैकाले के द्वारा बनाया गया था। उसमें कितनी धाराएं हैं? पाँच सौ ग्यारह धाराएं हैं। कितने चैप्टर है I P C में? कुल तेईस चैप्टर हैं, पाँच सौ ग्यारह धाराएं हैं। उसको बनाने वाले कौन थे? फर्स्ट लॉर्ड कमीशन के द्वारा, लॉर्ड मैकाले के द्वारा बनाया गया था। आप लोग लॉ के स्टूडेंट हैं, आप लोग इस बात को जानते होंगे, ठीक। अब नेक्स्ट देखिए, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन का। अब ये चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन का क्या कह रहा है, ये किस लिए आया था, ये क्यों बनाया गया था चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन का? Salaries of the member of board of control and its other officers will be fixed. उनके सैलरीज को क्या कर दिया गया था, यहाँ पे निश्चित कर दिया गया था। उनको सैलरी एक फिक्स्ड अमाउंट में सैलरी उनको प्रोवाइड किया जाने लगा, इसीलिए ये अठारह सौ तिरपन का एक्ट आया था। नियंत्रण बोर्ड और उसके अन्य पदाधिकारियों के वेतन निश्चित करने के लिए ये चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन का लाया गया था। फिर इसके बाद क्या हुआ, निश्चित कर दिया गया, इनको सैलरी दिया गया, सरकार द्वारा होगा जो भी इनको बाई गवर्नमेंट के द्वारा जो भी इनका फाइनेंस का मीन्स की जो भी इनको वित्त दिया जा रहा है, जो भी धन दिया जा रहा है, वो किसके द्वारा दिया जाएगा, सरकार के द्वारा दिया जाएगा। गिवन बाय the company, सरकार का मतलब यहाँ पे कंपनी के द्वारा इनका एक फिक्स्ड कर दिया गया कि हाँ आप यहाँ पे काम करेंगे, आप काम करने के बदले में आपको क्या दिया जाएगा, आपको एक फिक्स्ड अमाउंट में सैलरी दी जाएगी। वो किसके द्वारा दी जाएगी, वो कंपनी के द्वारा। उस समय कंपनी का शासन चल रहा था जो कि हमारे इंडिया में, तो कंपनी के द्वारा उनको क्या दिया जा रहा था, उनको वेजेस दिया जा रहा था, उनको सैलरी दिया जा रहा था, उनको रेमुनरेशन दिया जा रहा था, जो भी दिया जा रहा था कंपनी देगी। यहाँ पे साफ साफ लिखा है, ये जो भी धन देगा वो कौन देगा, वो कंपनी देगी। डायरेक्टरों की संख्या चौबीस से घटाकर अठारह कर दिया गया। जैसे कि हम लोग कंपनीज एक्ट पढ़ते हैं तो उसमें डायरेक्टर्स की बात आती है कि एक कंपनी में कितने डायरेक्टर्स हो सकते हैं। उसी तरह यहाँ पे जब कंपनी एक्ट रूल कर रहा था हमारे देश में तो यहाँ पे डायरेक्टर्स की बात की जा रही थी। तो डायरेक्टर की जो संख्या थी पहले चौबीस थी, अब घटा करके इसी एक्ट से अठारह सौ तिरपन के एक्ट से घटा करके उसको चौबीस से घटा करके अठारह कर दी गई थी। और उसके बाद से छह member nominated by the crown, और जो छह मेंबर थे उनको नॉमिनेट किया जाता था, मीन्स मनोनीत किया जाता था। किसके द्वारा, क्राउन के द्वारा, राजा के द्वारा इन छह मेंबर्स को मनोनीत किया जाता था। ये किससे हो रहा था, सब अठारह सौ तिरपन के एक्ट से हो रहा था दोस्तों। अब नेक्स्ट देखिए, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन का मामला अब क्या है, इसमें तीन बोर्ड को बनाया गया था, तीन चीज़ों के बारे में बताया गया। जो अठारह सौ अट्ठावन का जो एक्ट है इसमें भारतीय शासन पर नियंत्रण लगाया गया, भारतीय प्रशासन का नियंत्रण की बात की गई है, भारतीय राज्य सचिव के बारे में बात की गई है और भारत के गवर्नर जनरल का नया नाम बताया गया है।
इसमें इन चीज इन तीनों चीज़ों के बारे में बताया गया था। अब देखिए यहाँ पे जो भारतीय प्रशासन का आ, का नियंत्रण किसको दे दिया गया, तो ये कंपनी से छीन कर ब्रिटिश राज मुकुट को दे दिया गया, मीन्स कि ये ब्रिटिश क्राउन को दे दिया गया। जो कंपनी का पहले नियंत्रण था ना भारत पे, क्योंकि कंपनी व्यापार करने के लिए आई थी, कंपनी का शासन था, लेकिन कंपनी से छीन करके किसको दे दिया जाएगा, राजसत्ता राज परिवार को दे दिया गया, मीन्स कि ब्रिटेन ब्रिटिश ब्रिटेन क्राउन को दे दिया गया। अब नेक्स्ट देखिए भारत भारत राज्य सचिव, जो भारत राज्य सचिव था, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बात मैंने की थी, अभी चौबीस से घटा करके जहां पे अठारह कर दिया गया था, किस एक्ट से, अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट से जो घटा करके जो चौबीस से संख्या अठारह कर दी गई थी, उसी की बात कर रहा है यहाँ पे। अभी आप लोगों ने पीछे देखा है, अब वीडियो को जरूर देखिएगा, दो से तीन बार देखिएगा, चार बार देखिएगा, आपको लर्न हो जाएगा। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ जब आप एग्जामिनेशन में आएगा ये क्वेश्चन, आप आसानी से करके आएंगे, उस समय हमारी कही हुई बात एक एक आपको याद आएगी, दिमाग में घूमेगा वो बातें। देखिए भारत राज्य सचिव बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बात यहाँ पर कर रहा है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के बाद बोर्ड ऑफ कंट्रोलर होता है, board of directors, board of controller, दोनों को समस्त अधिकार भारत राज्य सचिव को प्रदत्त कर दिया गया। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अधिकार दे दिया गया, बोर्ड ऑफ कंट्रोलर्स को अधिकार दे दिया गया, जितने भी अधिकार थे समस्त अधिकार भारत राज्य सचिव को प्रदत्त कर दिया गया। मीन्स कि all vested right both were given to the secretary of India from India, ये सारी चीजों उनको प्रोवाइड कर दिया गया। अब नेक्स्ट देखिए, भारत के गवर्नर जनरल का नया नाम वायसराय कर दिया गया। जो भारत का गवर्नर जनरल था उसका नया नाम वायसराय कर दिया गया। भारत में ब्रिटिश क्राउन ताज का प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व है, direct representation of the British crown in India. Direct representation होता था इंडिया में, किसका, जो ब्रिटिश क्राउन था उसका डायरेक्ट रिप्रेजेंटेशन कर किया जाने लगा भारत में। अब नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर देखते हैं ब्रिटिश ताज का शासकीय अधिनियम। जो ब्रिटिश ताज था इसका क्या शासकीय अधिनियम था, अब इसके शासकीय नियम भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ को हम लोग यहाँ पर देखते हैं, जिसको हम लोग इंडिया काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ के नाम से हम लोग जानते हैं। वायसराय को आपातकाल में जो वायसराय था, power of viceroy to promulgate ordinance in emergency, the maximum period for the ordinance was in force six month. यही चीज हमारे भारतीय संविधान में अभी भी लागू है कि मीन्स की जो राजा है, जो राजा मीन्स की जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट के पास पावर होता है क्या करने के लिए, अध्यादेश जारी करने के लिए। और वो अध्यादेश कितने दिनों तक रह सकता है, अगर एक बार अध्यादेश जारी कर दिया जाता है तो वो छः महीने तक रह सकता है। लेकिन अब हमारे भारतीय संविधान में इसमें चेंजेस कर दिया गया, वो छः महीने तक नहीं रह सकता है। जैसे जैसे यहाँ पे टर्म एंड सर्कमस्टांसेस बदलते हैं उस तरह से रह सकते हैं। लेकिन ये चीज़ आपको भारत परिषद अधिनियम से ही यहाँ पे कोरिलेट करके आप पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि यहाँ पे वायसराय को क्या हो गया था आपातकाल। जैसे हम लोग तीन सौ बावन पढ़ते हैं ना, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, जिसमें आपातकाल की बात की जाती है। इस आपातकाल के ही बारे में बताया जा रहा है कि इनके पास इनको राइट दे दिया गया कि आप अध्यादेश जारी कर सकते हैं। क्या करने के लिए? आपातकाल लगाने के लिए। अध्यादेश वो कितने समय तक, अठारह सौ इकसठ के माध्यम से वो छः महीने तक यहाँ पे वैलिडिटी की बात की जाए, मीन्स कि छः महीने तक वो वैलिड रह सकता है। फिर उसके बाद से परिषद को कानून बनाने की शक्ति प्रदान लॉर्ड कैनिंग विभागीय प्रणाली के द्वारा ये दे दिया गया था। Empower the viceroy council to make law, Lord Canning departmental system, means कि जो विभागीय प्रणाली था डिपार्टमेंट के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप कानून बना सकते हैं। ये बात अठारह सौ इकसठ के कानून से यहाँ पे आया था भारत में हमारे। अब देखिए यहाँ पे वायसराय का कार्यकारी कार्यकारी परिषद का विस्तार किस प्रकार से, इनके expansion of the viceroy executive council, किस प्रकार से इन्होंने अपने एग्जीक्यूटिव काउंसिल मीन्स की परिषद को किस तरह से इन्होंने विस्तार किया। बंबई तथा मद्रास के प्रांतों को पुनः प्रदत्त अधिकार, मीन्स की जो बंबई प्रो जो प्रेसिडेंसी थी, जो प्रोविंस था और जो क्या कहते हैं province of Bombay and Madras restored power, फिर उन दोनों को क्या कर दिया गया, पावर दे दिया गया। To legislate power, to overrule the council if necessary, यहाँ पे दे दिया अपने लिए कानून बनाने का अधिकार दे दिया गया, संशोधन करने का अधिकार किसको दे दिया, बंबई तथा मद्रास को दे दिया गया। पुनः किस एक्ट के माध्यम से दिया गया, इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ के माध्यम से उनको ये सिस्टम प्रोवाइड करा दिया गया। अब देखिए यहाँ पे भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे से हम लोग क्या क्या सीखते हैं, क्या क्या जानते हैं। यहाँ पे देखते हैं विधान परिषद के सदस्यों को बजट पर अपने विचार प्रकट करने का अधिकार प्रदान किया, ये बात आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट देखिए, सार्वजनिक हितों के मामले में विधानमंडलों के सदस्यों को छह दिन की पूर्व सूचना देकर प्रश्न पूछने का अधिकार यहां पर दिया गया। ये कहां दिया गया, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे में दिया गया। समिति मीन्स की सीमित अर्थों में निर्वाचन पद्धति का आरंभ किया गया। निर्वाचन का पद्धति का मतलब क्या होता है, the introduction of the electoral system, जो इलेक्टोरल सिस्टम होता है एज अ लिमिटेड स्केल पे इनको ये चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड किया गया। कहाँ पे प्रोवाइड किया गया, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे में ये बात बताई गई है। अब नेक्स्ट देखिए हमारे पास आता है भारत परिषद अधिनियम नाइनटीन ज़ीरो नाइन, उन्नीस सौ नौ का जो इंडिया काउंसिल एक्ट आया था, इसमें क्या बताया गया था, इसमें अन्य नाम जो मार्ले जो मार्ले मिंटो सुधार आया था उन्नीस सौ नौ का, इसमें क्या हुआ था, system of communal representation, means कि इसमें क्या किया गया था, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई थी कि आप इस संप्रदाय के हैं, आप इस चीज़ की व्यवस्था कर सकते हैं, आप इस संप्रदाय के हैं, इस प्रकार की व्यवस्था आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था के बारे में किसके द्वारा लाया गया, ये मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम उन्नीस सौ नौ के द्वारा ये लाया गया। नेक्स्ट यहाँ पे केंद्रीय विधानमंडल के सदस्यों को बजट पर मत देने का अधिकार नहीं था, तो ये लाने का फायदा ही क्या था कि हमको भारतीयों को इसमें मत देने का कोई अधिकार ही नहीं था, तो इस एक्ट को लाने का कोई मतलब नहीं था। जो भारत भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ है इसमें यही बात बताई गई है। यहाँ पे बताया जा रहा था member of the central legislative were not give the right to vote on the budget, वो बजट पे अपना मत नहीं दे सकते हैं। नेक्स्ट देखिए भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ। अब भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ क्या कह रहा है, इसमें गांधी जी इस एक्ट में हमारा सर्वनाश कर दिया। गांधी जी ने कहा था इस एक्ट के द्वारा हमारे भारतीयों का सर्वनाश हो गया, मीन्स कि हमारा सर्वनाश हो गया, मीन्स कि भारत का सर्वनाश हो गया। फिर इसके बाद से आते हैं रैमसे मैकडोनाल्ड जी आते हैं। अब रैमसे मैकडोनाल्ड जी जी क्या कहते हैं, ये सुधार प्रजातांत्रिकवाद और नौकरशाही के मध्य एक अधूरा और अकल्पनीय समझौता है। ये इनके द्वारा ये बात कही गई है। This reforms was an incomplete and short time compromise between democracy and bureaucracy, इनके द्वारा ये बात कही गई है, गांधी जी के द्वारा ये बात कही गई है उन्नीस सौ नौ एक्ट को लेकर के, और जो रैमसे मैकडोनाल्ड जी हैं इनके द्वारा ये बात कही गई है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के बारे में। ये भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस उन्नीस सौ उन्नीस आया क्यों, अन्य नाम से इसको जानते हैं, इनको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स के नाम से भी हम लोग जानते हैं। जो भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस का है इसको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जानते हैं। प्रांतों में द्वैध शासन मीन्स की ड्यूअल गवर्नमेंट की इन्होंने बात किया था, मीन्स की डायरार्की की बात इन्होंने किया था। ये जो ये जो आया था मैं चेम्स मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, इसमें ड्यूअल गवर्नमेंट की बात की गई थी, मीन्स की द्विसदनी व्यवस्था की बात की गई थी। पहली बार उत्तरदायी उत्तरदायी शासन शब्द को का स्पष्ट प्रयोग किया गया, मीन्स की जो first time the responsible government was used, जो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जो जवाबदेही सरकार के पहली बार यहाँ पे इस्तेमाल किया गया। अब प्रांतीय विभाजन की बात कर लेते हैं। प्रांतीय विभाजन एक तो रिजर्व था और एक ट्रांसफर था जो कि विभाजित था, ये प्रांतीय विभाजितों के लिए था। अब देखिए अधिनियम का आधार, अब अधिनियम का आधार क्या था, based on this act Montagu Chelmsford report. ये जो अधिकार हम लोगों का ये जो दिया गया था ये किस पे बेस्ड था, ये मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर, ये जो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस का लाया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस का लाया गया था, ये किस पे बेस्ड था, ये मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर ये बेस्ड था। अब हमारे पास आता है भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस का। दोस्तों इसी प्रकार से हमारे पास क्वेश्चन आएंगे और इसी क्वेश्चन को हमको सॉल्व करना है पॉलिटी के दृष्टिकोण से, क्योंकि अभी हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन नहीं पढ़ रहे हैं, अभी हम लोग पॉलिटी पढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा ये आपको लग रहा होगा कि ये क्या चीज़ें हम पढ़ रहे हैं, तो ये पॉलिटी का पोर्शन है। तो और इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमारे जीएस फर्स्ट के पेपर में, पीसीएसजे का जो हम लोग पेपर देंगे। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, अब क्या क्या प्रावधान लेके आया था भारत सरकार अधिनियम, मीन्स की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस, ये कौन कौन सा प्रोविजन से लेके आया था, तो ये ये प्रोविजन लेके आया था, गठन किया था, कॉन्स्टिट्यूशन किया था फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का, इसके द्वारा संघ लोक सेवा आयोग का गठन किया गया था भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस द्वारा। अखिल भारतीय संघ की स्थापना की गई थी, मीन्स की इसी के द्वारा ऑल इंडिया फेडरेशन की भी स्थापना की गई थी भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से कुछ चीज़ों को हम लोगों ने डायरेक्ट अपने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में भी अडॉप्ट कर लिया गया। डायरार्की शासन मीन्स की द्वैध शासन प्रांतों से समाप्त करके केंद्र में लागू कर दिया गया था। एंडेड इन the provinces, और इसको कहाँ लागू कर दिया गया था? केंद्र में लागू किया किया गया था। स्वायत्तता प्रांतों तो जो जो ऑटोनॉमी था वो प्रोविंसेस को प्रदान किया गया था। जो स्वशासन था वो प्रांतों को और दोहरे शासन को, मंच की दोहरे शासन के स्थान पर ये सारी बात, ये सारा कार्य किया गया था। किसमें किया गया था? भारत शासन अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा किया गया था। अब भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के प्रावधानों को देखिए, ये कौन कौन सा प्रोविजंस लेके आया था, कौन मीन्स की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो नाइनटीन थर्टी फाइव था, ये कौन कौन से प्रोविजन, कौन कौन से प्रावधान अपने आप में अडॉप्ट किया था। पहले गवर्नर की बात करते हैं, अध्यादेश जारी करने का अधिकार अभी आप लोगों को मैंने बताया है कि यहाँ पे जो कि इंडिया काउंसिल एक्ट आया था, इंडिया काउंसिल एक्ट आया था अठारह सौ इकसठ का। इसी अठारह सौ इकसठ के एक्ट में मैंने बताया है कि उनको ऑर्डिनेंस, किसको, जो वायसराय था उनको ऑर्डिनेंस मीन्स की ऑर्डिनेंस इमरजेंसी के लिए पारित करने के लिए बताया गया था। कितने दिन के लिए इमरजेंसी उस समय पारित कर सकते थे? ये सिक्स मंथ के लिए इमरजेंसी पारित कर सकते थे। वही चीज यहां पर बताया जा रहा है, गवर्नर को अध्यादेश जारी करने का अधिकार दे दिया गया था। किस एक्ट से दे दिया गया था? अठारह सौ इकसठ के एक्ट से यहां पे प्रोवाइड कर दिया गया था। अब देखिए विस्तार से, सांप्रदायिक तथा वर्गीकरण मतदान मंडलों का मीन्स की यहां पे बताया गया था formal the base of present constitution structure of India के बारे में यहाँ पे बताया गया। आधार स्रोत इसका क्या था? आधार स्रोत इसका था बाइकैमरलिज्म। बाइकैमरलिज्म का मतलब होता है central legislation, separation of power in certain and provinces. Bharat के वर्तमान संवैधानिक ढांचे में काफी हद तक द्विसदनीय केंद्र विधानमंडल को यहाँ पर लागू करने की बात की गई थी। कहाँ पे? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में यह बात की गई थी। शक्तियों का विभाजन किया गया था केंद्र एवं प्रांतों में इसी शासन भारत सरकार अधिनियम के द्वारा। स्थापना इसका कब हुआ? फेडरल न्यायालय उन्नीस सौ सैंतीस में स्थापना किया गया था। फेडरल न्यायालय का इसी भारत शासन अधिनियम में, जो भारत सरकार अधिनियम आया था उन्नीस सौ पैंतीस का, इसी में फेडरल न्यायालय की स्थापना की गई थी। कब? उन्नीस सौ सैंतीस में स्थापना की गई थी। और उसके बाद से देखिए यहाँ पे क्या हो जाता है, स्टेटमेंट अब जवाहरलाल नेहरू। अब जवाहरलाल नेहरू के यहाँ पे शब्द क्या थे, ये सारी बातें हो रही थी। तो अब जवाहरलाल नेहरू ने अपना स्टेटमेंट क्या दिया, एक एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है, ये जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा किया गया, कहा गया था। A car with brake but not engine, एक कार में तो ब्रेक है लेकिन उसमें इंजन नहीं है। गुलामी का अधिकार जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा कहा गया था। The right to slavery, ये क्या है? ये गुलामी का अधिकार है। दासता का आज्ञा पत्र है, ये चार्टर ऑफ स्लेवरी है, ये किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा कहा गया था। इस प्रकार से क्वेश्चन हमारे एग्जामिनेशन में बन सकते हैं कि जवाहरलाल नेहरू ने जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस आया था उसमें क्या क्या बात कहा था। इस एक्ट को पढ़ने के बाद उन्होंने ये तीन बातें कहा था। ये कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है, गुलामी का अधिकार है, दासता का आज्ञा पत्र है, ये बात जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा कहा गया था। अब नेक्स्ट देखिए, इसमें नेक्स्ट बता रहा है अनुदेश प्रपत्र अंतर्विष्टि राज्य की नीति के निर्देशक तत्व के रूप में समाविष्ट किया गया भारत के संविधान में वर्ष उन्नीस सौ पचास में। यही बात बताया जा रहा है, incorporated as the directive principle of state policy in Indian constitution in nineteen fifty में, ये उन्नीस सौ पचास में भारतीय में शामिल किया गया था directive principle of state policy. यहाँ पे एक नोट दिया है, नोट में क्या दिया गया है, कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ छत्तीस में भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस अस्वीकृत किया गया था। The government of India act nineteen thirty five was rejected in Lucknow session nineteen thirty six of the Congress. Congress के द्वारा इसका विरोध किया गया, इसको माना नहीं गया। अब देखिए भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, ये देखिए ये इंपॉर्टेंट है। अब धीरे धीरे हम भारत को आज़ाद की तरफ लेके चल रहे हैं। हमने शुरुआत किया था सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से, फिर सत्रह सौ चौहत्तर में आए, फिर धीरे धीरे हम क्या कर रहे हैं, विकास करते जा रहे हैं। अब भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस में हम पहुँच गए हैं। ये हमारा नेशनल फ्लैग है, इसमें कलर आप लोग भर लीजिएगा, कलर इसमें नहीं आ पाया है। अब हम बता रहे हैं आपको, यहाँ पे देखिए क्या हुआ था। ये जो इंडिपेंडेंस एक्ट नाइनटीन फोर्टी सेवन आया था, इसमें क्या क्या बता बताई गई थी। अविभाजित भारत का विभाजन कर भारत एक पाकिस्तान को पाकिस्तान दो स्वतंत्र अधिराज्यों की स्थापना की गई थी। जो इंडिपेंडेंस एक्ट उन्नीस सौ सैंतालीस आया था, establishment of two independence dominion India and Pakistan divided undivided British India, उसको डिवाइड किया गया था। मीन्स की एक भारत बना और एक पाकिस्तान बना। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में से भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता की समाप्ति, मीन्स की जो फिफ्टींथ अगस्त था, end of Britain sovereignty over India princely state with effect from fifteen August nineteen forty seven. यहाँ से भारत मीन्स की अंग्रेजों का संप्रभुता यहाँ पे समाप्त हो गया। दोनों अधिराज्यों की सम, सम, संविधान निर्मात्री सभा को संविधान बनाने का अधिकार यहाँ पर प्रोवाइड किया गया। दोनों अधिराज्यों को ब्रिटिश राष्ट्रमंडल से अलग होने की स्वतंत्रता दी गई थी। भारत का राज्य सचिव पद समाप्त कर दिया गया। जो इंडिया का जो सचिव पद था उस पद को समाप्त कर दिया गया। किसके द्वारा? इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट अठारह सौ उन्नीस सौ सैंतालीस के द्वारा। अब महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, क्या क्या महत्वपूर्ण तथ्य है देखिए, जो कि हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और ये डायरेक्ट हमसे पूछा जाता है। बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? वारेन हेस्टिंग्स था। कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी सत्रह सौ चौहत्तर में उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी, जिसके खिलाफ प्रीवी काउंसिल में क्या हुआ जाता था, अपील भी किया जा सकता था। मैंने पहले ही आपको ये फैक्ट बताया था। प्रधान सेनापति की शक्तियां सर्वप्रथम प्राप्त किया किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा ये शक्तियां प्राप्त किया गया था। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे। जो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे। उसके बाद से यहाँ पे कानून निर्मात्री में भारतीय प्रतिनिधित्व को शामिल करने की शुरुआत की गई थी भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ के द्वारा से शुरुआत किया गया था। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, केंद्रीय और केंद्रीय और प्रांतीय केंद्र और प्रांतीय विधान परिषद में गैर सरकारी सदस्यों की संख्या बढ़ाई गई थी भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के द्वारा, मीन्स कि अठारह सौ बानवे के द्वारा इसमें ये शक्तियां बढ़ा दी गई थी। वर्मा को भारत से अलग किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में किया गया था। मीन्स कि जो वर्मा एक देश था इसको भारत इसको भारत से अलग कर दिया गया था। फिर हमारे पास नेक्स्ट जो आता है, जो फैक्ट जो हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है वो ये है भारत सरकार अधिनियम। जो भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस को जाना जाता है, किसके नाम से जाना जाता है? मॉन्टेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार नाम से इसको जाना जाता है। फिर नेक्स्ट आता है सर्वप्रथम उत्तरदायी शासन शब्द का प्रयोग किया गया था भारत भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में। Reserve bank of reserve bank की स्थापना की गई थी भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा किया गया था। संविधान सभा की सर्वप्रथम मांग की गई थी स्वराज पार्टी मई उन्नीस सौ चौंतीस में इनके द्वारा ये मांग की गई थी। सर्वप्रथम भारत में सर्वप्रथम भारत में संविधान सभा के गठन का विचार देने वाले देने वाले व्यक्ति कौन है? ये हैं एम एन रॉय, जो कि वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में इन्होंने ये विचार प्रकट किया था, ये विचार इन्होंने दिया था। नेक्स्ट देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार संविधान सभा की मांग की गई थी वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में इनके द्वारा मांग की गई थी। भारत सर, भारत संविधान सभा चुनी गई थी अप्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा, इन भारत सरकार मीन्स की इनको चुनी गई थी, भारत संविधान सभा चुनी गई थी। अब नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, यहाँ पे संविधान सभा एवं संविधान निर्मात्री प्रक्रिया, जो संविधान सभा को बनाया गया था और जो संविधान निर्मात्री प्रक्रिया थी उसके बारे में हम जानेंगे। ये संविधान सभा हमारा पूरा हो गया। अब संविधान सभा में कौन कौन था, कितने लोग शामिल थे, किसको किसको शामिल किया गया था, इन सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ से देखते हैं। पहले हम देखते हैं, हमारे पास आता है गठन होता है किसका, कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस के द्वारा गठन किया जाता है। फिर नेक्स्ट हमारे पास आता है भारत संविधान का निर्माण कैबिनेट मिशन योजना उन्नीस सौ छियालीस द्वारा गठित संविधान सभा के द्वारा किया गया है। आप इस प्रकार के फैक्ट को लर्न करके रखिए जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। कुल महिलाएं कितनी थी संविधान सभा में? कुल पंद्रह महिलाएं थी। और यहाँ पे नेक्स्ट देखिए, प्रथम बैठक नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को किया गया था। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था और अस्थायी अध्यक्ष किसको बनाया गया था? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था। संविधान सभा में कुल अधिवेशन ग्यारह हुए थे। संविधान सभा अंगीकृत किया गया था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसी दिन हम लोगों ने संविधान सभा को अडॉप्ट किया था और इसमें क्या कहते हैं, इसको लॉ डे के रूप में भी हम लोग मनाते हैं। और अंतिम बैठक चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को किया गया था। इस संविधान सभा से रिलेटेड जितने बात थी सभी बातों को मैंने आपको एक साथ रखने का यहाँ पे प्रयास किया। अब देखिए, अब हमारे पास आ जाता है अध्यक्ष समिति कि कौन कौन किस किस समिति का अध्यक्ष था। तो प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अगर हम बात करते हैं तो प्रक्रिया नियम समिति के अध्यक्ष थे और संचालन समिति के अध्यक्ष थे। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वही क्वेश्चन को मैंने लिया है जो क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में होगा। फर्जी किसी भी क्वेश्चन को मैंने यहाँ पे शामिल करने का कोशिश नहीं किया है। जो जरूरत की चीज़ है वही पढ़ेंगे जो हमारे एग्जाम में आया है, क्योंकि आप एग्जाम का प्रीवियस ईयर पेपर एनालिसिस कर दीजिएगा। अगर इस टाइप के क्वेश्चन नहीं आया होगा तो आप हमको कमेंट करके जरूर बताइएगा कि जो आपने बताया वो सही नहीं बताया है। इस प्रकार के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। आप एक बार पेपर एनालिसिस कर लीजिएगा, फिर आप हमसे कमेंट करके बता दीजिएगा। अब देखिए, अध्यक्ष समिति में जवाहरलाल नेहरू जी का क्या काम था, संघ शक्ति समिति इनको दिया गया था और संघीय संविधान समिति इनको, ये दो चीज इनको प्रोवाइड किया गया था। अब हमारे पास मेन इंपॉर्टेंट आते हैं, सरदार पटेल जी को क्या दिया गया था, तो इनको प्रांतीय संविधान समिति दिया गया था, मूल अधिकार समिति दिया गया था और अल्पसंख्यक और जनजातीय समिति इनको प्रोवाइड किया गया था। अब हम बात करते हैं संविधान सभा का चुनाव परिणाम। कुल सीटें दो सौ छियानवे ब्रिटिश भारत के द्वारा, ये सभी चीजों के बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे कांग्रेस के पास दो सौ आठ सीटें थी, मुस्लिम लीग के पास तिहत्तर और अन्य पंद्रह सीटों का यहाँ पे इस दो सौ छियानवे सीटों का इस प्रकार से विभाजन किया गया था। अब हमारे पास जो परीक्षा के हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो ये है, संविधान सभा के प्रथम बैठक की अध्यक्षता की गई थी किसके द्वारा? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी के द्वारा किया गया था। जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था। संविधान सभा के लिए चुनाव हुआ था जुलाई और अगस्त उन्नीस सौ छियालीस में, मीन्स जुलाई से लेकर अगस्त के बीच में उन्नीस सौ छियालीस तक चुनाव हुआ था। अंतरिम सरकार अंतरिम सरकार का गठन किया गया था दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को। भारतीय संविधान लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। अभी बहुत ही जल्दी छब्बीस जनवरी फिर से आने वाला है। संविधान सभा में कुल सदस्य थे तीन सौ नवासी कुल सदस्य थे। कहाँ पे? संविधान सभा में कुल तीन सौ नवासी सदस्य थे। अब बात करते हैं प्रारूप समिति मीन्स ड्राफ्टिंग कमेटी की बात करते हैं। गठन कब हुआ था? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन हुआ था। कुल सदस्य संख्या इसमें कितने थे? सात थे। अध्यक्ष को लेकर कुल सदस्यों की बात करते हैं तो सात थे और सिर्फ सदस्यों की बात करते हैं छह सदस्य थे, एक अध्यक्ष थे। अध्यक्ष कौन थे? Doctor B R Ambedkar, means की बाबा साहब अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। किसके? प्रारूप समिति के। सदस्य कौन थे? N Gopal Swami Ayyangar, Alladi Krishna Swami Iyer, K M Munshi K K M Munshi, Mohammad Saadulla, B L Mitra एवं डी पी खेदान। ये लोग क्या थे? ये लोग सदस्य थे। देखिए यहाँ पे नोट में दिया है, नोट में बाद में बाद में स्थान ले लिया। बी एल मित्र का एक का जो स्थान लिया वो एन माधव राव ने ले लिया और डी पी खेदान का टी टी कृष्णाचारी ने इनका स्थान ले लिया। एक स्वस्थता के कारण उन्होंने अपना पद को छोड़ दिया और एक इसमें उसी समय उनकी डेथ हो गई, उस कारण इन्होंने छोड़ दिया। अब जो हमारे परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है वो फैक्ट देखिए। संविधान सभा के सदस्य निर्वाचित किए गए थे प्रति दस लाख व्यक्ति पर एक प्रतिनिधि के अनुपात में। इसी अनुपात में आपसे पूछ सकता है कि संविधान सभा के जो सदस्य निर्वाचित किए गए थे, जो तीन सौ नवासी सदस्य थे, वो कितने मेंबर्स पे थे, मीन्स कि कितने जनसंख्या पे थे। तो प्रति दस लाख व्यक्ति पर एक एक सदस्य का चुनाव किया गया था। कैबिनेट मिशन के सदस्य थे पैथिक लॉरेंस, क्रिप्स और एबी अलेक्जेंडर। ये लोग कौन थे? ये कैबिनेट मिशन योजना लेकर आए थे और उसके ये तीनों लोग सदस्य थे। जो कैबिनेट मिशन के सदस्य का मीन्स की जो हेड कौन थे वो पैथिक लॉरेंस थे। कैबिनेट मिशन सदस्य के जो हेड पूछ देता है कौन थे, तो वो पैथिक लॉरेंस थे। संविधान सभा कांग्रेस कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत, भारत कहाँ, ये कौन कहा, ये ग्रैनविल ऑस्टिन के द्वारा ये बात कही गई है। प्रारूप समिति का गठन किया गया था उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रारूप समिति का गठन किया गया था। तदर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये तदर्थ एडॉक थे, एडॉक तरीके से थे। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। अब भारत के प्रथम अंतिम गवर्नर जनरल एवं वायसराय के बारे में हम बात करने वाले हैं। इसमें देखिए कि प्रथम कौन था, अंतिम कौन था और उसके बाद से वायसराय किसको नियुक्त किया गया था। फिर बात करते हैं रॉबर्ट क्लाइव की। बंगाल का गवर्नर जनरल ये था, सत्रह सौ अंठावन से लेकर सत्रह सौ साठ तक था। उसके बाद से सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ सड़सठ तक था। ये कहाँ कौन था? बंगाल के गवर्नर जनरल थे। कौन थे? रॉबर्ट क्लाइव। बात करते हैं नेक्स्ट वारेन हेस्टिंग की। ये सत्रह सौ चौहत्तर से लेकर के सत्रह सौ पचासी तक थे। बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल ये हुए थे वारेन हेस्टिंग।
फिर नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे बात करते हैं लॉर्ड विलियम बेंटिंक की और लॉर्ड कैनिंग की। जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक है बेंटिंक है ये अठारह सौ तैंतीस से लेकर अठारह सौ पैंतीस तक थे, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल ये भी थे। लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ अट्ठावन से अठारह सौ बासठ भारत के प्रथम वायसराय ये थे। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं लॉर्ड माउंटबेटन की बात करते हैं और सी राजगोपालचारी जी की बात करते हैं। लॉर्ड माउंटबेटन अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से जून उन्नीस सौ अड़तालीस तक थे, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल ये थे। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड माउंटबेटन। और सी राजगोपालचारी जून उन्नीस सौ अड़तालीस से जनवरी उन्नीस सौ पचास स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम भारत के गवर्नर जनरल थे। इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। संविधान सभा के महत्वपूर्ण तथ्य जो कि आपसे एग्जामिनेशन में एज यूजुअल इसी तरह पूछा जाता है। पहली बैठक हुई थी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। अस्थायी अध्यक्ष अभी मैंने आपको डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी बताया, अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संवैधानिक सलाहकार सर वी एन राव संवैधानिक सलाहकार थे और ये इतनी बड़ी हस्ती थे, ये आई सी एस ऑफिसर थे और ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जज भी हुआ करते थे। इनके द्वारा वर्मा का भी संविधान का निर्माण करने में योगदान दिया गया था। इन्होंने ही भारत का संविधान बना करके दिया था। किसको? प्रारूप समिति को, ड्राफ्टिंग कमेटी को इन्होंने, और ये मुफ्त में काम किया था। इनका कोई भी नाम भारतीय संविधान में नहीं आता है, लेकिन सर बी एन राव इतने बड़े हस्ती थे जिन्होंने संविधान के क्या इनको बनाया गया था, संवैधानिक सलाहकार बनाया गया था और ये एक पैसा नहीं लिए थे। संविधान निर्माण में लगा था समय कितना, दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन लगा था इसमें। कुल प्रारूप पर बहस कुल कितने दिन हुआ था, एक सौ एक सौ चौदह दिन प्रारूप पर बहस हुआ था। कुल व्यय हुआ था तिरसठ लाख छियानवे हजार नौ सौ तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस रुपये इस पर व्यय हुआ था। कुल वाचन तीन बार इस पर वाचन हुआ था। संविधान अपनाया गया था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को और उसके बाद से संविधान लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, एक एक फैक्ट यहाँ पे जो मैंने आपको बताया है। अब अंतरिम सरकार की हम बात करते हैं। अंतरिम सरकार कौन था, मंत्री अंतरिम सरकार में कौन कौन थे और उनके पास मंत्रालय कौन कौन थे। हम सारे मंत्री और मंत्रालय को नहीं पढ़ेंगे, हम उसी मंत्री और मंत्रालय को पढ़ेंगे जो हमारे पी सी एस जे के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए जे एल नेहरू की हम बात जरूर करेंगे क्योंकि ये प्रधानमंत्री थे। इनके पास कौन कौन सा मंत्रालय था, विदेश मंत्रालय था और राष्ट्रमंडल संबंधी मंत्रालय था। वल्लभ भाई पटेल सूचना एवं प्रसारण तथा गृह मंत्रालय इनके पास था। सी राजगोपालचारी जी के पास शिक्षा मंत्रालय था। लियाकत अली जी के पास वित्त मंत्रालय था और जगेंद्र नाथ मंडल के पास विधि मंत्रालय था। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, अब जब विधि मंत्रालय की बात की जाती है तो आप डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी को यहाँ पे नहीं लगा सकते। जोगेंद्र नाथ मंडल जी के पास विधि मंत्रालय था, क्योंकि लोग सोचेंगे कि हाँ इनके द्वारा ही संविधान का निर्माण किया गया तो यही विधि मंत्री, नहीं, यहाँ पे खेला हो जाएगा आपके साथ। आसफ अली रेल मंत्री थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्री थे और डॉक्टर सी एच भाभा कार्य खनन एवं शक्ति मंत्रालय थे। बलदेव सिंह इनके पास रक्षा मंत्रालय था। I R चंदी रीगर, इनके पास वाणिज्य मंत्रालय था। इतने मंत्रालय को मैंने आपको रख दिया आपके सामने। संविधान के स्रोत, अब संविधान के कौन कौन से स्रोत है? भारतीय संविधान के अधिकांश उपबंध भारत सा, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस एवं विश्व के कई देशों के संविधान से लिया गया है। ये डायरेक्ट आपसे पूछ लिया जाता है कि हाँ, संयुक्त राज्य अमेरिका से क्या क्या लिया गया है, कनाडा से क्या क्या लिया गया है, ब्रिटेन से क्या क्या लिया गया है, चाइना से क्या क्या लिया गया, इन सभी चीज़ों के बारे में मैं आपको यहाँ पे एक एक करके बता रहा हूँ। देखिए, बात करते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका से हम लोगों ने क्या लिया, उद्देश्य प्रस्ताव, उद्देश्य का उद्देशिका का विचार हम लोगों ने यहाँ से लिया है संयुक्त राज्य अमेरिका से। न्यायिक पुनर्विलोकन का भी यहीं से लिया गया संयुक्त राज्य अमेरिका से। न्यायपालिका की स्वतंत्रता संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। मूल अधिकार, उपराष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति पर महाभियोग का पद संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से हम लोगों ने अपनाया है। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर देखते हैं कनाडा से हम लोगों ने क्या क्या अडॉप्ट किया है। तो कनाडा से हमने सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था अपनाया है। केंद्र सरकार राज्यपालों की नियुक्ति के द्वारा, इन राज्यपालों की नियुक्ति ये भी कनाडा से हमने अपनाया है। उच्चतम न्यायालय का परामर्श न्यायिक निर्णय जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में बताया गया है, ये भी कनाडा से लिया गया। अवशिष्ट शक्तियां केंद्र में निहित होगी, जो रेसिड्यूरी पावर होता है वो भी कनाडा के संविधान से हम लोगों ने अडॉप्ट किया। अब ब्रिटेन से क्या हम लोगों ने अडॉप्ट किया है, संसदीय शासन प्रणाली अडॉप्ट किया है भाई, क्योंकि हमारे देश में ब्रिटेन का ही राज्य था तो संसदीय प्रणाली हमने उन्हीं का अडॉप्ट कर लिया। नेक्स्ट विधि का शासन हमने रूल ऑफ लॉ उन्हीं से अडॉप्ट कर लिया। मंत्रिमंडलीय प्रणाली ब्रिटेन से ही अडॉप्ट किया। एकल नागरिकता उन्हीं से अडॉप्ट किया था। द्विसदनीय प्रणाली उन्हीं से अडॉप्ट किया था। डायरार्की सिस्टम वही लेके आए थे। फिर विधायी प्रक्रिया वही लेके आए थे ब्रिटेन। संसदीय विशेषाधिकार वही लेकर के आए थे। फिर उसके बाद से परमाधिकार ले उन्हीं के द्वारा लाया गया था ब्रिटेन के संविधान के द्वारा, मीन्स की ब्रिटिश के द्वारा ही लाया गया था। नेक्स्ट हम बात करते हैं आयरलैंड के संविधान से। आयरलैंड से हमने क्या लिया था, नीति निर्देशक तत्वों को हम लोग आयरलैंड से लिए थे। राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति आयरलैंड से लिए थे। राज्यसभा में कुछ सदस्यों का नामांकन भी आयरलैंड से हम लोगों ने अडॉप्ट किया था। फिर हम बात करते हैं दक्षिण अफ्रीका से हम लोगों ने क्या लिया था, साउथ अफ्रीका से। तो यहाँ से संविधान संशोधन, सबसे बहुत बड़ा चीज़ संविधान संशोधन प्रक्रिया हम लोगों ने साउथ अफ्रीका से ही लिया था। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन भी हम लोगों ने अफ्रीका के संविधान से लिया था। अब जापान से हम लोगों ने क्या लिया है, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, जो कि आर्टिकल नंबर इक्कीस में ये बताया गया है, due process of law and process established by law, ये हम लोगों ने जापान के संविधान से लिया गया है। दोनों हम लोगों ने जापान के संविधान से नहीं लिया है, सिर्फ हम लोगों ने विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को ही हम लोगों ने जापान से अडॉप्ट किया है। फिर बात करते हैं रूस, पूर्व सोवियत संघ इसका नाम था, इससे हम लोगों ने क्या लिया है, रूस से हम लोगों ने मूल कर्तव्य को लिया है, प्रस्तावना में न्याय शब्द को लिया है। फिर सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक हम लोगों ने रूस मीन्स की पूर्व सोवियत संघ से हम लोगों ने अडॉप्ट किया है। फिर हम यहाँ पे बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया से हम लोगों ने क्या अडॉप्ट किया है, तो ऑस्ट्रेलिया से संयुक्त बैठक मीन्स की ज्वाइंट सिटी, जो आर्टिकल एक सौ आठ में बताया गया, उद्देशिका की भाषा को हम लोगों ने लिया है। वाणिज्य व्यापार कर व्यापार व्यापार वाणिज्य और संगम संगम की स्वतंत्रता, समवर्ती सूची सब हम लोगों ने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से अडॉप्ट किया है। अब हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट हो जाएगा वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वो ये है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में सर्वोच्च है संविधान। हम लोग किसकी सर्वोच्चता को देखते हैं? हम लोग भारत के संविधान की सर्वोच्चता को देखते हैं। भारतीय संविधान में आपात उपबंध लिया गया है, जर्मनी के वाइमर संविधान से ये हम लोगों ने अडॉप्ट किया है। राष्ट्रपति के विचारार्थ राज्यपाल द्वारा विधेयक सुरक्षित करने का उपबंध लिया गया है, कनाडा के संविधान से लिया गया। विश्व का प्रथम लिखित संविधान लिखित संविधान है यू एस ए का। भारत विश्व का प्रथम लिखित संविधान यू एस ए का है और हमारे इंडिया का संविधान भी कैसा है? हमारे इंडिया का संविधान भी लिखित संविधान है। फिर हम बात करते हैं उद्देशिका मीन्स की प्रस्तावना की बात करते हैं। उद्देशिका उद्देशिका मीन्स की प्रस्तावना की बात करते हैं। इसमें उद्देशिका में क्या क्या बातें को डाला गया है, किस किस बातों के बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे तीन बातों को हम देखते हैं। एक तो प्रस्तुत किया गया था, प्रस्तुतकर्ता कौन था और अंगीकार कब किया गया था। जो प्रस्तुत किया गया था वो तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को प्रस्तावना को प्रस्तुत किया गया था। प्रस्तुतकर्ता कौन था? हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। अंगीकार कब किया गया था? प्रस्तावना को बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को अंगीकार किया गया था। अब इसमें यह चीज़ देखिए, अब यहाँ पे ये चीज़ के बारे में हम बताते हैं। अब इसमें किस किस चीज़ों के बारे में हमको बताया गया है, मूल तत्व इसमें क्या है, संविधान की विषय वस्तु के बारे में हम बात करते हैं तो इसमें मूल तत्व इसमें मूल तत्व जो है वो संप्रभु संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है, समाजवादी है, पंथ निरपेक्ष है और लोकतंत्रात्मक गणराज्य के बारे में इसमें बात किया गया है। जो मूल तत्व की बात कर रहे हैं उसमें यही चीज़ों के बारे में हमको बताया गया है। अब न्याय की बात अगर हम करते हैं तो इसमें तीन प्रकार के न्याय के बारे में हमको बताया है। वो तीन प्रकार का न्याय कौन सा है? सोशल है, इकोनॉमिक है, सोशल है, इकोनॉमिक है और पॉलिटिकल है। मीन्स कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की गई है। अगर समता की हम बात करते हैं, मीन्स की इक्वालिटी की बात करते हैं, प्रतिष्ठा की क्षमता है और अवसर की क्षमता है। ये हमको कहाँ मिलता है? जब हम आर्टिकल पंद्रह और आर्टिकल सोलह पढ़ते हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, तो वहाँ पे हमको ये देखने के लिए मिलता है। बात करते हैं मूल तत्व हमको क्या क्या मिलते हैं, तो यहाँ पे सॉवरेनिटी मिलता है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी सोशलिस्ट मिलता है, पंथ निरपेक्ष सेकुलर मिलता है और फिर लोकतंत्रात्मक गणराज्य मीन्स की डेमोक्रेटिक रिपब्लिक हमको यहाँ से मिलता है। फिर हम नीचे बात करते हैं स्वतंत्रता की, तो हमारे पास कितनी प्रकार की स्वतंत्रता ये हमको देता है, कौन? जो हमारा ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन था, जो हमारा प्रियम्बल था, ये कितने प्रकार की हमको स्वतंत्रता देता है? तो ये हमें ऑफ थॉट, विचार की स्वतंत्रता देता है, अभिव्यक्ति ऑफ एक्सप्रेशन की स्वतंत्रता देता है, धर्म ऑफ फेथ की स्वतंत्रता देता है, विश्वास ऑफ बिलीफ की स्वतंत्रता देता है, उपासना मीन्स की ऑफ वर्शिप की हमको स्वतंत्रता ये प्रदान करता है। कौन करता है? भारत की प्रस्तावना हमको ये सारी चीज़ें प्रदान करता है। अब समाजवादी, अब यहाँ पर देखिए बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा कौन कौन से शब्द शामिल किए गए? सोशलिस्ट शब्द को शामिल किया गया, अखंडता मीन्स की इंटीग्रिटी शब्द को शामिल किया, पंथ निरपेक्ष सेकुलर वर्ड को शामिल किया गया। अब यहाँ पर देखिए संविधान पर उच्चतम न्यायालय, अब संविधान पर मीन्स की decision of Supreme Court on preamble part of constitution, कौन कौन से डिसीजन थे, कौन कौन से डिसीजन के बारे में हम देखते हैं। यहाँ पे जो संविधान का जो भाग है स्वीकृत किया गया था और अस्वीकृत किया गया था।
किस कि, किस जजमेंट के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के किस जजमेंट के द्वारा, किस लैंडमार्क डिसीजन के द्वारा ये बताया गया था कि जो संविधान है हमारे इंडिया का मीन्स कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का पार्ट है, और किसमें बताया गया कि, कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का ये पार्ट नहीं है। उस केसेस को हम लोग देखते हैं। जो फर्स्ट केस है S R Bommai versus Union of India में ये कॉन्सेप्ट दिया गया था कि ये पार्ट है, और Kesavananda Bharati versus State of Kerala जो चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर का जो जजमेंट आया था, इसमें भी कहा गया था कि प्रियम्बल जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का पार्ट है। किसमें बताया गया था कि ये पार्ट नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया? ये इनरे बेरूबरी यूनियन का एक केस आया था, उसी इनरे बेरूबरी यूनियन के मामले में कहा गया था कि जो प्रस्तावना है वो इसका कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का पार्ट नहीं है। ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये डिसीजन प्रोवाइड किया गया था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को लेकर के, प्रियम्बल को लेकर के ये सारी बातें बताई गई थी। बेसिक स्ट्रक्चर की भी बात बताई जाती है, सभी चीज़ों के बारे में बताई जाती हैं। अब जो हमारे परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है वो ये है, देखिए संविधान की आत्मा है उद्देशिका। किसको हम लोग संविधान की आत्मा कहते हैं? उद्देशिका को। उद्देशिका को राजनीतिक जन्मपत्री भी कहा जाता है। ये किसके द्वारा कहा गया है? ये के एम मुंशी जी के द्वारा कहा गया है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है। किसको कहा है? अनुच्छेद बत्तीस को कहा है, आर्टिकल बत्तीस को कहा गया है। इसलिए कहा गया है क्योंकि हमारे अगर किसी भी फंडामेंटल राइट का वायलेशन होता है तो आर्टिकल बत्तीस के अकॉर्डिंग एंड आर्टिकल दो सौ छब्बीस के अकॉर्डिंग हम high court and supreme court of India में डायरेक्ट जा सकते हैं, हमें किसी से पूछने की आवश्यकता नहीं है। और संविधान की पवित्र दस्तावेज किसने कहा है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने कहा है कि संविधान एक पवित्र दस्तावेज है। दोस्तों इस सेशन में इतना ही। अब नेक्स्ट सेशन में मैं आप लोगों से रिलेटेड इससे जो भी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का जो भी पॉलिटी का जो भी पार्ट्स बचा है वो चीज़ें मैं आप लोगों के सामने बहुत ही जल्दी लेकर के आने वाला हूँ। दोस्तों अगर आपको अच्छा लगे ये सेशन तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है। मैं और भी इस टाइप के वीडियो आपके U P P C S J के प्रिपरेशन के लिए और बनाता रहूँगा। दोस्तों अगर पॉसिबल हो तो आप अपने नियर एंड डियर को ये सेंड कर सकते हैं, जिससे वो भी देख सकते हैं, उनको भी लाभ होगा। सिर्फ ये U P P C S J के लिए ही नहीं है वीडियो, ये किसी भी कंपटीशन का एग्जाम दे रहे हैं आप, अगर स्ट्रक्चर्ड वे में प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो को वॉच करने के लिए। Thank you.